अफ्रिकन देशों में इसे माताओं का सबसे अच्छा दोस्त और पश्यमी देशों में इस न्यूट्रिशन डाइनामाइट के नाम से जाना जाता है। सौसे भी अधिक तरीकों से इसका उप्योग पोशन के लिए होता है। मुनगे की फली से जहां स्वादिष्ट सबजी बनती है तो वहीं इसे सेख कर खाने से ये मुंग फली जैसा स्वाद देता है। मुनगे की बीज से तेल, चाल, पत्ती, गोंद और जड़ से आयरवेदिक दवाईयां और तने, फूल, पत्ती से खादी तेल मिलता है। मुनगा 300 से भी अधिक बिमारियों के उपचार में काम आता है। शीशू और बढ़ते बच्चों के लिए टॉनिक के समान है। विटामिन, आइरन और अमीनो अमल मिलता है मुनगे की पत्यों का रस गर्भवती माताओं को प्रसव पीड़ा से राहत देता है और इससे माताओं में दूद का स्राव भी अधिक बढ़ जाता है मुनगे को लगाने के लिए ताजे बीजों को रात भर पानी में बिगोएं खाद और बालूरेत मिली आड़ बाई चार के पॉलिथिन बेग में दो बीज प्रती बेग के अनुसार एक से दो इंच की गहराई में बीज को लगाएं एक महाबाद पॉधों को डिएड़ भाई डिएड़ के गड़े में लगाएं और हलकी सिचाई करें छे महाबाद ये पॉधा फल देने लगता है मुनगे की पत्तियां भी बहुत लाबदायक है इसे भंडारित भी किया जा सकता है सरुटधमी से पीर से तोड़ें, छाया में सुखाएं, कूट कर बारिक करें, फिर इसे छान लें और फिर आप इस चोंड को सबजी में मसाले की रूप में काढ़ा बना कर या फिर इस रोटी के आटे में गूत कर आप उपयोग कर सकते हैं और तोर आप इसकी चोंड को टी एचार की पाउडर में मिला कर लड़ू और चक्की भी बना सकते हैं और साथ ही डाइट चार्ट के माध्यम से ये बता सकते हैं कि किस वजन की बच्चे को कितनी मात्रा में मुनगी का पाउडर देना है सागर संभाग से कुपुशन दूर करने में मुनगा एक महत्व पूर्ण हत्यार है आईए कुपुशन की इस लड़ाई में हम सभी शामिल हों एवं माता और बच्चों की स्वास्त को उत्तम और निरोगी बनाने में अपना योगदान दें झाल